हेलो प्रेट्स आज मैं आपके शाथ में सेयर कर रही हूँ गोवी के इस्टफ पराठे बनाने की रेसीपी जो की खाने में बहुत ही श्रौदिश्ट है इसके साथ सथ यह बहुत ही खस्ता और एकदम कृष्पी रहेंगे उमी देखी आपको रेसीपी जरू प्रिशंद आएगी तो प्लीज वीडियो की नीचे लाइक का बटन है उसे क्लिक करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए फ्रेंट्स तो यहां पे आप देख रहे हैं प्रेंट्स ती जो पराठा है चारो लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहे हैं नमस्कार जिस्तो मेरा नाम है सुस्मा आप देख रहे हैं पुड़ो भी तो चलिए आज कुछ नया बनाते हैं गोवी पराठा बनाते समय पे हम हमेसा कन्फ्यूज होते हैं कि पहले इस्टफिंग रेडी करें या भी डो रेडी गहरे तो थूड़ा समयне हम पे राधा चममस नमग डाल दितिया है सब्सें अइप कर बाटी फ्लेवर राते में और इसको थोड़ा सा यहां पे घीं ढल रहे हूं तोwy से तुड़ा सा मैल्ट कर लिया थै तो त्ड यहां है शته कर रहे हो इस तो एक दिदर से अच्छी तरी आटा गूनते हैं तो इसमें नमक डालिए और थोड़ा सा ऑईल या घी डालिएगा अजवाइन भी जरूर डालिए इसमें बहुत बढ़िया मतलब फ्लेवर आता है उसके साथ साथ डाजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है पानी यहां पे थोड़ा थोड़ा डालके ही हम हमें क्या करना है इसे डाक के रख देना है जब तक हम स्टफिंग रेडी कर लेते हैं तब तक हमारा आटा जो है अच्छे से सेट हो जाएगा तो मैंने यहां पे फूल गोवी दो छोटी छोटी लिया था आप चाहे तो बड़ी भी ले सकते हैं इसे मैंने पहले तो होते हैं और तोक आप हो लेते हैं उसी तरह से हम यहां पे भी आप ह THE कर लेंगे मैं हाँ इहां पर सभी और यहां पर सभी और डेका यह डिया है सबसे पहले हम इसे अच्छे से नीचोर लेंगे क्योंकि इसमें पाणी रहता है अगरम ऐस बना लेंगे 또 प्राटे जितना भी पानी है इसके अंदर वो पूरा निकल जाना चाहिए अगर थोड़ा भी पानी रह गया तो पराठे बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे तो कुछ इस तरह से हमें निचोड़ना है थोड़ा हातों में थोड़ी ताकत लगाना है इस तरह से आप देख रहे हैं कितना पानी निकल रहा है फिर भी हमने गोवी को पहले आदे घंटे पहले से ध्र ही दोगतर दोग दिया था तो इसके बाद भी हमें ध्युर्णब नीकल चुल है इसलिए इस मिली निचोर लेना है गोवी में जितना भी पानी था, अब क्या करना है इसे ठाला के धालर लेना है तो आप देख रहें प्रेट्स यहां पे जो गोभी है एकदम से अलग-अलग हो रही है इसी तरह से होना चीए अगर आप गलती से भी पानी इसमें थोड़ा रख देते हैं तो आपके पराटे जो है अच्छे नहीं बन पाएंगे परिशान हो जाएंगे तो 1-4 ऐस्पून घरम मचला एडट करदेंगे आदा चोटी चम्मच धनिया पाओड़र एड़ करेंगे और इसी के साथ इसमें डालेंगे आदा चोटी चम्मस अजवाइन अजवाइन डालने से बहुत बढ़िया फ्लिवर आता है इसके साथ साथ टाइजरसन के लिए बहुत अच्छा होता है आदा चोटी चम्मस जीरा डाल देंगे और आदा चोटी चम्मस रेड़ चिली पौड धनिया हरी धनिया डालना बहुत ज़रूरी है और बहुत बड़ी अ फ्लेवर आता है आप चाहे तो यहां पर प्याज भी बारिक कटे वी एड़ कर सकते हैं बट एक चीज का आपको ध्यान देना है कि जब भी अगर आप इसमें प्याज डाल रहे हैं तो इसे भी अची तरह स बारिक चौट कर लिया है इसका स्टफिंग मैं अलग बना लेती हूं कि किसी को प्याज का पसंद रहता है किसी को नहीं रहता है अगर आपको प्याज इसमें पसंद है तो आप इसमें जरूर डालिएगा मैं भी यहां पे अलग बना लेती हूं थोड़ा सा कभी कभी बच् को भी हलका सा नीचोड लीजेगा है नहीं तो क्या होगा कि स्टफिंग जो है आपकी थोड़ी सी कीली हो जाएगी तो पराठे बिलने में दिक्कत जाएगी तो यहां पर डो हमारा अच्छे सेट हो चुका है फिर भी हम इसे एक बार और मसल लेते हैं हाथ में आदा चोटी च इसके टोड़ लेंगे तो चली यहां पर हम पेड़े जिसे टोड़ लेते हैं तीन से चार एक साथ और एक पराठे में आपको यहां पर बना कर दिखाती हो अब हमें क्या करना है आटे में इस तरह से थुड़ा सा लगा लेना है ताकि पराठे बेलते समय पर दिकत नहों इ किस तरह से हम कचोडी के लिए तयार करते हैं रीडी करना है तो आप देखने हैं यहां पे जो कचोडी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है अब हमें क्या करना है इसके अंदर हम इस्टफिंग डाल लेंगे तो जो भी आपको पशन देख प्याजवाली यह जो भी बनाना चाहत तो आप बनाईएगा तो मैं यहां पे प्याजवाली पहले बना लेती ही एक और इस तरह से हमें फोल्ड करना है यह देखिए इस्टफिंग को थम से इस तरह से अंदर करते रहना है अगर आप से कटोरी जैसे नहीं बनता है तो आप क्या करें पूरी जैसे बेल कर उसके निकाला है आप चाहे तो इसे निकाले या फिर उसे वहीं पे दबा दें गुल-गुल गुमाते हुए हम इस तरह से दबा लेंगे ताकि इस टफिंग बहार ना निकले तो चली इसे बेल लेते हैं थोड़ा सा आटा फिर से लगा लेते हैं और इसे बेल इसमें पर बस एक निकि़क जिएंगे तो यहाँ परसे और चिडग दैंगे और इसे हम बेल लेंगे तो जो हमने पराठा बेला है ना ही मुमें इसे मॉटा रख्या है और नहीं ज़्यादा पतला किया है, बिल्कुर मेडियम रखा है, यह देखिये गा, बहुत अच्छे से बेला है, और बिल्कुर बेलन में भी नहीं चिपका है, और नहीं चौकी में चिपका है, चली चलते हैं, गैस के पास में पैन हमारा गर्म हो चुका है, तो यहां पे तो टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा तो मैंने आप इसे पल्टाते समय भी थोड़ा जल्दी से पल्टाया है आप देख रहे हैं इसी तरह से हमें इसे पल्टाते रहना है दोनों साइड से ताकि पराठा देखने में भी अच्छा लगे और खाने में मज़ा आए अगर प guy के फ्राठे जल जाते हैं तो खाने का मज़ा नहीं आता है तो मिडियक नशुड़ा भी थोड़ा साभ लिटे ही पराटे को सेंग आप तो जले जले से पराठे दोपर से और खाने में मज़ा नहीं आता है तो ग chopped कि अधिए आप प्राठे हैं अगर आप इस तरह से प्र तो इस तरह से अगर पराठे के अंदर फैल जाती तो पराठे खाने का जो टेस्ट है डबल बढ़ जाता है तो मैं यहां पर आपको इसको टोड़ के दिखा रहे हूं तेकि कितना खसता पराठा है आप हमारा बनकर रिडी हुआ है गोघी के पराठे ठेकि सीजन में खाने में बहती मजह आता है अगर आपने इस तरह से ट्राइ नहीं किया है तो आप इसे जरू ड़र कीज़ेगा आप लिखे दिख आता है या दिखे ऐत जाता सकते हैं या पिर दैई के साथ भी खूसकते है आप चाहें तो यहां पर कर लीजिएगा सबस्क्राइब की पास में बेल आइकन की बिटन ही उसे भी क्लिक कर दीजिए और को प्रेश कर दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप कमिन जाएगी थैंक यू